Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप सभी को रिपब्लिक डे की हार्दिक शुभकामनाएँ। अभी NEET 23 की एग्जाम में 100 डेज का टाइम शेष बचा है, यानी सेवंथ मई 23 को नीट का एग्जाम है। अभी कुछ स्टूडेंट्स ये उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि NEET 23 का एग्जाम पोस्टपोन हो सकता है, बाद में तैयारी कर लेंगे। तो मैं आपको बता दूँ कि जिस प्रकार से एनटीए का ट्रेंड चल रहा है उसको देखते हुए NEET 23 का एग्जाम सेवंथ मई 23 को ही कंफर्म है। government भी सभी एग्जाम को पहले वाले समय पर ही ला रही है। इसका एग्जाम्पल हम नीट पीजी को ले सकते हैं क्योंकि ये फिफ्थ मार्च 23 को है। तो ये तो कंफर्म है कि NEET 23 का एग्जाम सेवंथ मई 23 को ही होगा। रही बात application form की, तो ये मिड फरवरी में स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। अभी ये जो 100 दिन का समय आपके पास बचा है, NEET 23 की तैयारी करने के लिए ये समय काफी सफिशिएंट है। इस समय में आप दिन रात मेहनत करके अपने ड्रीम कॉलेज में admission ले सकते हैं। हाँ, आसान तो नहीं है मगर असंभव भी नहीं है। आपको मेहनत करनी पड़ेगी मगर Selection 100% हो जाएगा। मैंने प्रीवियस ईयर में यही देखा है कि स्टूडेंट जब एग्जाम के 3-4 महीने बचते हैं तब अच्छी तैयारी करके अच्छा स्कोर खड़ा करते हैं। अब मैं आपको इस वीडियो में यह बताऊँगा कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं जिनके कारण उनका Selection नहीं हो पाता है। आप इन गलतियों से दूर रहें ताकि आपका Selection हो जाए। तो सबसे पहले आत्मविश्वास। काफी सारे स्टूडेंट फरवरी मार्च तक अपना आत्मविश्वास खो देते हैं और वो ये मानकर स्टडी कम कर देते हैं कि मेरा इस साल Selection होना मुश्किल है, या फिर यही सोचते रहते हैं कि Selection होगा या नहीं होगा और वो हार मान लेते हैं। जहाँ उनको अच्छी स्टडी करनी चाहिए, अभी अच्छी स्टडी की जरूरत है, वहाँ वो स्टडी कम कर देते हैं। आपके लिए ये जरूरी है कि आप ये सोच लें कि मेरा Selection इस बार पक्का है। और मैं बार-बार अपने वीडियो में यही बोलता हूँ कि असंभव भी संभव बन जाता है अगर इंसान में कुछ कर गुजरने का जुनून हो। और अभी तो 100 डेज का समय नीट क्रैक करने के लिए सफिशिएंट है। दूसरा है प्लानिंग। काफी सारे स्टूडेंट में कमी यही रहती है कि वो स्टडी प्लानिंग के साथ नहीं करते हैं। जैसे कि स्टूडेंट की प्लानिंग होनी चाहिए कि फरवरी तक अपना सिलेबस कंप्लीट कर ले, मार्च और अप्रैल में मॉक टेस्ट या फिर जो आपके प्रैक्टिस है, डीटीएस है, आरटीएस है, उनकी प्रैक्टिस करें। ये एक प्लानिंग कर लें कि इस तारीख को मेरे को सिलेबस कंप्लीट करना है और इस दिन से मैं मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस कर दूंगा, शुरू कर दूंगा, आरटीएस की प्रैक्टिस शुरू कर दूंगा, डीटीएस की प्रैक्टिस शुरू कर दूंगा। तो ये आपको एक प्लानिंग के साथ में करना है। अगर आपकी प्लानिंग सही है तो आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं और आपको Selection से कोई नहीं रोक सकता। ये हंड्रेड डेज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट है टाइम टेबल के साथ स्टडी। काफी सारे स्टूडेंट टाइम टेबल के साथ स्टडी नहीं करते हैं, वही आ, सबसे ज्यादा नुकसान उठाते हैं। मन किया तो बायोलॉजी पढ़ लिया, फिजिक्स पढ़ने का मन नहीं किया उसको उठाकर भी नहीं देखा। आपके लिए ये जरूरी है कि आप टाइम टेबल के साथ स्टडी करें, हर एक सब्जेक्ट को इक्वल समय दें। जो सब्जेक्ट वीक है उसको थोड़ा ज्यादा समय दें, जो वीक चैप्टर्स है उनके कंसेप्ट को अच्छी तरह से समझें। नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट पॉइंट है डिस्ट्रैक्शंस। काफी सारे स्टूडेंट की कमी यही रहती है कि वो मोबाइल फोन से चिपके रहते हैं, फ्रेंड्स और रिलेटिव से काफी समय तक बातचीत करते रहते हैं, जो कि स्टडी के लिए सबसे बड़े बाधक होते हैं, क्योंकि काफी सारे रिलेटिव और फ्रेंड नहीं चाहते कि आपका Selection हो, वो आपको डीमोटिवेट करते रहेंगे। आप अगर Selection चाहते हैं तो मोबाइल फोन का एग्जाम तक इस्तेमाल ना करें, अगर करें भी तो इतना ही करें जितनी जरूरत है। अनावश्यक नेट सर्फिंग व दोस्तों से बात न करें, क्योंकि अगर आपने एक बार बात कर ली तो पढ़ते समय वही बातें बार-बार आपके दिमाग में आती रहेंगी और आप किसी भी सब्जेक्ट को अच्छी तरह से पढ़ नहीं पाएंगे। घर व फैमिली में होने वाले फंक्शनों को कम अटेंड करें, जरूरत है उतना ही अटेंड करें, नहीं तो अवॉइड करें एग्जाम तक के लिए। एग्जाम के बाद में आपके पास में इन कामों के लिए काफी समय रहेगा, आप बाद में अटेंड कर सकते हैं, लेकिन एग्जाम तक एक एग्जाम पर ही फोकस रखें। अभी काफी सारे स्टूडेंट रिवीजन के नाम पर रीडिंग करते रहते हैं, चाहे उनको समझ में आए या ना आए, इससे आपके समय की बर्बादी होती है। बुक को रीड करके किसी को दिखाना नहीं है कि मैंने इतनी बार रिवीजन कर लिया है। आपको चाहिए कि आप रिवीजन करते समय पूरा फोकस चैप्टर पर दें, उसको समझें, चाहे आप कम पढ़ें बट सार युक्त पढ़ें। ऐसा नहीं करें कि आपका दिमाग कहीं और जा रहा है और आप रीडिंग किए जा रहे हैं। तो बच्चों, वीडियो के अंत में सारांश यही निकलता है कि आप इन हंड्रेड डेज में मेहनत करो, आपका Selection कंफर्म होगा। मदर फादर भाई बहन दादा दादी के अलावा एग्जाम तक किसी से बेकार की बातें ना करें, मोबाइल से दूर रहें, टाइम टेबल और प्लानिंग के साथ स्टडी करें, आप अवश्य सफल होंगे। Best of luck.